हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 1 जून 2021 और आज के the Hindu newspaper को हम लोग डिस्कस करेंगे, एनालिसिस करेंगे। आप इसकी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं टेलीग्राम से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या सीधा parivartan ias Academy टेलीग्राम पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे इकोनॉमी का डेटा रिलीज़ किया गया, जीडीपी का डेटा रिलीज़ किया गया और इसमें 2020 के अंदर ये बताया, 2021 के अंदर ये बताया गया कि भारत की जीडीपी में 7.3% का कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिला या कमी देखने को मिली और क्वार्टर फोर ने अपटिक किया, यानी जो एक एस्टिमेशन था उसमें देखने को मिला, एक पॉजिटिव आउटपुट देखने को मिला क्वार्टर थ्री और क्वार्टर फोर के अंदर। इनके अलावा यहाँ पर ये बताया गया कि न-, जो पेंडेमिक है या जो वेव्स आती है कोविड नाइन्टीन की, उनको काउंटर करने के लिए लॉकडाउन और वैक्सीनेशन जो है वो इम्पोर्टेंट है। और क्योंकि वैक्सीनेशन का डायरेक्ट रिलेशन है इकोनॉमी के रि-, रिवाइवल को लेकर या रिकवरी को लेकर, इनको लेकर भी यहाँ पर डिस्कशन किया गया। दो तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। भारत की इकोनॉमी जो है 2020-21 में 7.3% की कमी या कॉन्ट्रैक्शन के साथ जो है वो आगे बढ़ी, या इसमें आप कह सकते हैं इसमें कमी देखने को मिली। इनके अलावा एक और इम्पोर्टेंट बात आपको देखने को मिलेगी कि 2011-12 का जो है बेस ईयर के बेसिस पर ये डेटा रिलीज़ किया जाता है और इसमें अगेन कई सारी चीज़ें बताई गई कि जो जनवरी से मार्च का लास्ट क्वार्टर आप देखेंगे उसमें 1.6% का एक्सेलरेशन या पॉजिटिविटी रेट आपको देखने को मिलेगी, या एक तरीके से कहेंगे कि पॉजिटिव में ग्रोथ रेट देखने को मिली। इंडिया के जो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट है उसको लेकर डेटा रिलीज़ किया गया, प्रोविजनल नेशनल इनकम डेटा जो रिलीज़ किया गया नेशनल स्टेटिस्टिकल ऑफिस के द्वारा, और इसमें जो पहले आइडिया लगाया जा रहा था कि 8% का कॉन्ट्रैक्शन होगा इकोनॉमी के अंदर, उससे कहीं इंप्रूवमेंट आपको नजर आएगा, क्योंकि 8 से 7.3% का कॉन्ट्रैक्शन है। इसका मतलब ये कि इकोनॉमी में कहीं ना कहीं लास्ट के दो क्वार्टर के अंदर ठीक ठाक परफॉर्मेंस किया है, या, अ, जो पहले के फर्स्ट एंड सेकेंड क्वार्टर के अंदर जो कॉन्ट्रैक्शन जो कमी देखने को मिली थी उसके कंपेयर में बेटर परफॉर्मेंस किया। इनके अलावा जीवीए एक टर्म यूज़ की जाती है, ग्लोबल वैल्यू एडिशन। जब अलग-अलग सेक्टर्स को एनालिसिस किया जाता है, फॉर एग्जांपल जीडीपी में क्या होता है कि ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट को एनालिसिस करने के लिए जो इकोनॉमी के ऑल सेक्टर्स है उनकी टोटल वैल्यूज़ क्या है उसको एनालिसिस किया जाता है। जीवीए के अंदर अलग-अलग आइटम्स की अलग-अलग सेक्टर्स को या उस सेक्टर के अंदर भी अलग-अलग, अ, ब्रांचेज को एनालिसिस किया जाता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर बताया गया कि जीवीए यानी ग्रॉस वैल्यू एडेड के अंदर इकोनॉमी जो है वो लगभग हर सेक्टर के अंदर श्रिंक करी, लेकिन कुछ सेक्टर ऐसे हैं जैसे एग्रीकल्चर है, फॉरेस्ट्री है, फिशिंग है या इलेक्ट्रिसिटी, गैस, वाटर सप्लाई, इनके अंदर जो पॉजिटिविटी रेट देखने को मिली मोस्टली सेक्टर के अंदर जब हम कॉन्ट्रैक्शन की बात करते हैं तो जीडीपी के बारे में यहाँ पर डेटा डेटा रिलीज़ किया गया और पहले बताया गया चार क्वार्टर्स में जब डिवाइड करते हैं, अप्रैल से लेकर नेक्स्ट मार्च तक का जो फाइनेंशियल ईयर होता है, अप्रैल जून 2020 का जो पहला क्वार्टर था वहाँ 24.4 परसेंट का कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिला। इसके बाद सेकंड में 7.4 परसेंट का कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिला, थर्ड में 0.5 परसेंट की मार्जिनल ग्रोथ देखने को मिली और फोर्थ में ये डेटा रिलीज किया गया कि कुछ उसमें पॉजिटिविटी रेट देखने को मिली, पॉजिटिव ग्रोथ देखने को मिली, राइट। इसके अलावा कई सारे सेक्टर्स के बारे में बात की गई है, कंस्ट्रक्शन, माइनिंग, क्वेरिंग, मैन्युफैक्चरिंग, इन सब के अंदर जो है वो नेगेटिव ग्रोथ या आप देखेंगे कॉन्ट्रैक्शन या कमी देखने को मिली। इसके अलावा दो तीन इन्फॉर्मेशन इंपॉर्टेंट है। पहले अगर आप देखेंगे तो जीडीपी के बारे में 2021-22 में ये डेटा रिलीज़ किया गया था, प्रोजेक्शन किया गया था कि हमारी इकोनॉमी जो है डबल डिजिट ग्रोथ करेगी। डबल डिजिट में भी अलग अलग इंडिकेटर, फॉर एग्जांपल भार, भारत के बारे में आईएमएफ या इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने 12.5 परसेंट का एक प्रोजेक्शन किया था कि भारत की इकोनॉमी इतने परसेंट ग्रोथ के साथ आगे बढ़ेगी। इनके अलावा RBI ने 10.5 परसेंट और इसी तरीके इकोनॉमिक सर्वे में 11 परसेंट की ग्रोथ रेट के बारे में बात किया गया है। लेकिन अभी क्योंकि कोविड नाइन्टीन के सेकेंड वेव के बाद ये एस्टिमेशन किया रहा कि किया जा रहा है कि जीडीपी की जो ग्रोथ रेट होगी वो 9 से 9.5 परसेंट के आसपास हो सकती है। इनके अलावा इसमें रिवाइज्ड बेस इफेक्ट, यानी इसका मतलब क्या होता है बेस इफेक्ट का, कि प्रीवियस ईयर के कंपेयर में इस ईयर में जो इन्फ्लेशन में चेंजेस होते हैं उनको उनके बेसिस पर एनालिसिस करना किसी भी इकोनॉमी को। और इसको लेकर साइंटिस्ट भी ये कह रहे हैं कि आ, हमारी ग्रोथ रेट सिंगल डिजिट में होगी या डबल डिजिट में होगी, इसको लेकर अनसर्टेनिटी है, क्योंकि बहुत सारे लोग ये मानते हैं कि आने वाले टाइम में भारत में थर्ड वेव भी आ सकती है। तो इसको लेकर वैक्सीनेशन को स्ट्रेस किया जाता है और वैक्सीनेशन जो है न केवल हेल्थ के लिए बल्कि इकोनॉमी के लिए भी इतना ही इम्पोर्टेंट है। इसके बाद सेकेंड इन्फॉर्मेशन के बारे में बात करेंगे। यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट बात कर रहा है one price for vaccine across nation, यानी भारत में पूरे भारत के अंदर वैक्सीन का जो प्राइसिंग होगी, या आप देखेंगे सेंटर और स्टेट गवर्नमेंट के बीच में इश्यूज है कि सेंटर गवर्नमेंट के लिए अलग प्राइस है, स्टेट गवर्नमेंट के लिए अलग प्राइस है, पूरे देश के लिए एक तरीके का प्राइस के बारे में डिस्कशन कर, करना, या सुप्रीम कोर्ट में जो एक तरीके से डेडलाइन बताई है सेंट्रल गवर्नमेंट ने, उसको लेकर कोर्ट ने एक तरीके से डाउट रेज किए कि भाई आप क्या इस डेडलाइन तक कंप्लीट वैक्सीनेशन कर पाएंगे, नहीं कर पाएंगे। ये डाउट क्यों है? क्योंकि भारत में अभी तक तीन पॉइंट बारह percent, three point twelve percent vaccination complete हुआ, जिन्होंने दोनों डोजेज जो वैक्सीनेशन करवाई है। यानी भारत के अंदर कंप्लीट वैक्सीनेशन की बात करें तो वो केवल थ्री पॉइंट ट्वेल्व परसेंट है। अगर आप यूएस, ब्राज़ील और रशिया की बात करेंगे तो यहाँ पर आपको ये नंबर बहुत आगे नज़र आएगा एज़ कंपेयर टू इंडिया। और भारत के थर्टीन स्टेट ऐसे हैं जहाँ पर फाइव परसेंट से कम वैक्सीनेशन है। आप देखेंगे यहाँ पर दो तीन स्टेट ऐसे हैं जैसे यहाँ पर आप देखेंगे लद्दाख यूटी, सिक्किम और त्रिपुरा, ये स्टेट के अंदर एक ठीक ठाक परफॉर्मेंस है। बाकी सभी स्टेट्स के अंदर अभी भी वैक्सीनेशन को लेकर इतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं है या वैक्सीनेशन का नंबर इतना ज़्यादा इंक्रीज नहीं हुआ। तो उसी चीज़ को लेकर बोला गया कि जो डेडलाइन बताया गया कि इस साल के एंड तक हम लोग भारत के एलिजिबल पॉपुलेशन जो होगी या जो 18 प्लस पॉपुलेशन जो अभी ऑथराइज़ की गई है उनको कहीं ना कहीं वैक्सीनेट करेंगे। और हमें उम्मीद है कि आने वाले टाइम में स्पुतनिक 5 वैक्सीनेशन का डोमेस्टिक प्रोडक्शन इंक्रीज होगा और जो दूसरी यूनाइटेड स्टेट्स की कंपनियां हैं, ये मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज है जैसे फाइजर, मॉडर्ना या जॉनसन जॉनसन, उनके साथ भी हमारा कंटिन्यू डिस्कशन जो है वो हो रहा है, राइट। इन सब के अलावा प्राइसिंग को लेकर कि सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए अलग प्राइस है, स्टेट गवर्नमेंट के लिए अलग प्राइस है, इसको लेकर भी क्वेश्चन एक तरीके से रेज किया गया कि ड्यूअल प्राइसिंग पॉलिसी क्यों फॉलो की जा रही है या सिंगल यूनिफाइड पॉलिसी इसको लेकर क्यों फॉलो नहीं की जा रही, उन सबको लेकर सेंट्रल गवर्नमेंट से पूछा गया है। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे बंगाल के जो चीफ सेक्रेटरी है उन्होंने एक तरीके से स्टेप डाउन कर लिया, अपने पोस्ट से रेजिग्नेशन दे दिया और उनके बाद उनको वेस्ट बंगाल की जो चीफ मिनिस्टर ममता बनर्जी उनके चीफ एडवाइज़र के रूप में अपॉइंट किया गया। एक इशू दोनों स्टेट और सेंटर के बीच में ऑफिसर रिलीज को लेकर हुआ और वेस्ट बंगाल के जो चीफ सेक्रेटरी है अल्पान बंदोपाध्याय, इनको सेंट्रल गवर्नमेंट ने बोला था कि आपको 31 मई 2021 को 10 बजे रिपोर्ट करना था, उससे पहले इन्होंने रेजिग्नेशन दे दिया। तो ये इशू आने वाले टाइम में स्टेट और सेंटर के गवर्नमेंट के बीच में इश्यूज क्रिएट कर सकते हैं। दूसरा, कोऑपरेटिव फेडरलिज्म की लगातार बात की जाती है, क्या राज्य सरकार और केंद्र सरकार मिलकर एक दूसरे के साथ काम करें, उन सब के बीच में एक और टसल या एक और इशू इन स्टेट वेस्ट बंगाल और सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच में <coughs> सॉरी। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे एक और इन्फॉर्मेशन राइट हैंड साइड आपको नजर आएगी। ये इन्फॉर्मेशन है सेडिशन को लेकर या एक तरीके से राजद्रोह का जो केस होता है, या आप देखेंगे राजद्रोह का मतलब या सेडिशन का मतलब ये होता है कि कोई व्यक्ति अगर सरकार के खिलाफ, शासन के खिलाफ लोगों को भड़काने की कोशिश करता है, उस केस में सेडिशन चार्ज की जा सकती है। तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ये बोल रहा है कि हमें डिफाइन करना पड़ेगा कि सेडिशन की लिमिट क्या है, यानी राजद्रोह का जो केस दर्ज कर लिया जाता है उसकी लिमिट क्या है। और ये एक पर्टिकुलर क्यों बात की जा रही है, कई सारी ऐसी घटनाएं हुई हैं। फॉर एग्जांपल ये पर्टिकुलर केस है तेलुगु चैनल्स को लेकर या आंध्र प्रदेश में दो जर्नलिस्ट के against Y S Jagan Mohan Reddy government ने एक तरीके से सेडिशन चार्ज लगाए। क्यों लगाए? क्योंकि उन्होंने क्रिटिसिज्म किया था पेंडेमिक को हैंडलिंग करने को लेकर या जिस हिसाब से राज्य सरकार कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक को हैंडल कर रही, उन सब कॉन्टेक्स्ट में जो है उनके अगेंस्ट चार्जेस लगाए। और ये charges one two four A section जो है सेडिशन का और दो आईपीसी के सेक्शन वन फाइव थ्री ए और five zero five Indian penal code, इन सब के मिलाकर सेडिशन चार्ज लगाया गया या इनको लेकर इसी कॉन्टेक्स्ट में बोला गया कि हमें अब रिक्वायरमेंट है कि इंटरप्रिटेशन जो होता है या right of the electronic and print media to communicate news, information and right, और जो क्रिटिकल और ऐसी सिचुएशन के अंदर कि नेशन के अंदर उस कॉन्टेक्स्ट में एक लिमिट सेट करनी पड़ेगी, यानी जो हम लोग सेडिशन का राजद्रोह का जो केस कर देते हैं उसको लेकर भी राज्य सरकार की एक पर्टिकुलर लिमिट होनी चाहिए या उसमें क्लियर डेफिनेशन होनी चाहिए कि किस बेसिस पर आप इस तरह के चार्जेस लगा सकते हैं। दूसरा, इनके अगेंस्ट कोई भी इस तरह की प्रोसीडिंग नहीं होगी जो केस केस इन्होंने फाइल किया है, और ये बोला गया है कि ये टाइम है लिमिट सेट करने का। और कई बार हमने देखा है कि अप्रैल तीस को भी सुप्रीम कोर्ट का एक ऑर्डर आया था कि कोविड नाइन्टीन मैनेजमेंट मेजर को लेकर अगर गवर्नमेंट का क्रिटिसिज्म किया जा रहा है तो उस कॉन्टेक्स्ट में केस दर्ज नहीं किए जा सकते और इस तरीके से सेडिशन चार्ज तो बिल्कुल दर्ज नहीं किए जा सकते या जो है वो एक तरीके से फाइल नहीं किए जा सकते, उस कॉन्टेक्स्ट में भी ये न्यूज़ में है। इसके अलावा यहाँ पर एक जो फोटोग्राफ है, ये फोटोग्राफ एक तरीके से राइनो को लेकर या पोबितोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में एक फोटोग्राफ में बताया गया। देखिए, राइनो मिशन जो हमारा है 2020 तक का एक मिशन था, इसके लेकर क्योंकि 2020 में कंप्लीट हुआ और उसके बाद फिर से न्यूज़ में है, तो बहुत सारे ऐसे national park, wild life sanctuary news में आती है जिनको लेकर क्वेश्चन हो सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे पोबितोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में, तो बहुत सारे नेशनल पार्क है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बायोस्फीयर रिजर्व है, जिसके बारे में सवाल 2021 में प्री में पूछे जा सकते हैं। तो ये फैक्चुअल क्वेश्चन के लिए आपको ध्यान रखना है। और लास्ट में आप देखेंगे यहाँ पर फ्रंट पेज में इंफॉर्मेशन दी गई है, केरला ने लक्षद्वीप के जो हेड है उनको रिकॉल को लेकर एक रेजोल्यूशन जो है पास किया है असेंबली के अंदर, केरला असेंबली के अंदर। और ये बोल रहे हैं कि इनको इमीडिएट बेसिस पर प्रफुल्ल पटेल जो कि लक्षद्वीप के एडमिनिस्ट्रेटर हैं उनको इमीडिएट बेसिस पर वापस बुलाया जाए। इस चीज़ को लेकर उन्होंने एक प्रपोजल बोल सकते हैं या आप एक रेजोल्यूशन जो है असेंबली के अंदर पास किया है, केरला असेंबली के अंदर केरला के चीफ मिनिस्टर के द्वारा। इनके अलावा पेज नंबर फाइव पे अगर हम देखेंगे तो इसमें कुछ छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन है। फॉर एग्जांपल लक्षद्वीप को लेकर ही है कि हाई कोर्ट ने इस तरह के जो ऑब्जेक्शन थे लक्षद्वीप को लेकर कि और ज़्यादा टाइम दिया जाए, या लक्षद्वीप के एडमिनिस्ट्रेटर ने जब लॉज के बारे में, इम्प्लीमेंटेशन के बारे में लोगों की क्या राय है, तीन दिन के अंदर, सॉरी तीन दिन ही तीस दिन के अंदर वो कमेंट कर सकते हैं, ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं, सजेशन दे सकते हैं draft Lakshadweep town and country planning regulation 2021 को लेकर। तो उस उसके मामले में केरला हाई कोर्ट में एप्लीकेशन दी। केरला हाई कोर्ट में इसलिए एप्लीकेशन दी गई क्योंकि लक्षद्वीप की जो टेरिटोरियल या जुडिशियल जो बाउंड्री है वो केरला हाई कोर्ट के अंडर ही आती है, राइट। तो उस कॉन्टेक्स्ट में केरला हाई कोर्ट ने इसमें कोई भी एक तरीके से ऑब्जेक्शन करने को या इसमें रोकने को या इसमें एक तरीके से जो ऑब्जेक्शन थे उनको लेकर और ज़्यादा एक्सटेंड एक्सटेंड करने को लेकर कोई भी एक तरीके से पिटीशन को एक्सेप्ट नहीं किया या उसको कैंसिल कर दिया या रिजेक्ट कर दिया है। और इन्होंने ये बोला कि हम लोग जो है सेंट्रल गवर्नमेंट को कोई गाइडलाइंस नहीं देंगे कि आप इसमें और ज़्यादा इंक्रीज़ करिए या इसमें और ज़्यादा टाइम तक इसको डेफिनेट पीरियड डेफिनेट पीरियड यानी तीस दिन का जो टाइम दिया गया उससे इंक्रीज़ करके और ज़्यादा टाइम दिया जाए या और इसमें इंक्रीमेंट किया जाए, इसको लेकर ये एक इन्फॉर्मेशन थी। इसके बाद हम जाएंगे एडिटोरियल पार्ट में। देखिए एडिटोरियल पार्ट में तीन ऐसे एडिटोरियल है जो हमें पढ़ने हैं। पहला एंडिंग इंक्रिप्शन करके एक आर्टिकल है, एंडिंग इंक्रिप्शन और यहाँ पर जो डिजिटल इकोसिस्टम है दोनों सेम आर्टिकल है। और ये आर्टिकल अगेन डिजिटल मीडिया को लेकर या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को लेकर अभी जो 2020 में रूल्स इंप्लीमेंट किए गए हैं या उनके बारे में जो डिबेट डिस्कशन हो रहा है उनके बारे में फिर से ये आर्टिकल है। इसके अलावा सेकेंड आर्टिकल जो है वो नो कमेंट्स करके आर्टिकल है। नो कमेंट्स आर्टिकल का मतलब बेसिकली क्या है, एक जैपनीज़ प्लेयर है नाओमी ओसाका, टेनिस प्लेयर है, तो उनका एक तरीके से बाइकआउट करना या मीडिया में जो है पोस्ट मैच मैच जो कॉन्फ्रेंस होती है उसमें उनको लेकर ये आर्टिकल है, राइट, कि उन्होंने उसका बाइकआउट किया या उन्होंने फ्रेंच ओपन से अपने आप को विड्रॉ किया। और थर्ड एडिटोरियल जो है the Indian model of coexistence करके एक आर्टिकल है, इसके बारे में पढ़ेंगे, इसराइल और फिलिस्तीन के बारे में भारत का मॉडल क्या है उसको लेकर ये आर्टिकल है। तो सबसे पहले बात करेंगे एंडिंग इंक्रिप्शन करके या enforcing traceability on a popular messaging apps will encroach into user privacy, यानी जो ट्रेसेबिलिटी का कॉन्टेक्स्ट है या ट्रेसेबिलिटी का जो कंसेप्ट है क्या यूज़र की प्राइवेसी का वायलेशन नहीं करेगा इस तरह की मैसेजिंग ऐप्स को लेकर, इसको लेकर जो डिबेट आर्ग्यूमेंट्स है उनके बारे में फिर से हम पढ़ेंगे। हालांकि ये हमने पहले ही पढ़ा लेकिन फिर से रिवी-, रिवीजन में जाएं क्योंकि ये टॉपिक बहुत ज़्यादा हाईलाइटेड है तो हर एस्पेक्ट्स को हमें पता होना चाहिए। यहाँ पर बात कर रहे हैं कि information technology intermediary guidelines and digital media ethics code rules 2021 लागू किए गए 26 मई से। इसके बाद यहाँ पर, अ, व्हाट्सएप ने दिल्ली हाई कोर्ट के अंदर एक तरीके से मूव किया। दिल्ली हाई कोर्ट के अंदर सेंट्रल गवर्नमेंट के इस रूल्स के अगेंस्ट उन्होंने एक पिटिशन फाइल करी। इसके बाद उन्होंने बोला कि अगर सिग्निफिकेंट सोशल मीडिया इंटरमीडिएरी जो है वो, अ, इस तरह की सर्विसेज प्राइमरीली प्रोवाइड करती है मैसेजिंग को लेकर और उनका अगर आइडेंटिफिकेशन किया जाए कि फर्स्ट ओरिजिनेटर कौन है, या सेंट्रल गवर्नमेंट ये चाहती है इन रूल्स के थ्रू कि अगर इस तरह का कोई मैसेज या इस तरह की जो न्यूज़ है, फेक न्यूज़ है, उसको ट्रेसेबिलिटी में मदद करिए और उसका पहला ओरिजिनेटर कौन है उसके बारे में हमें इन्फॉर्मेशन दीजिए, उसको लेकर एक कंसर्न है व्हाट्सएप का। दूसरा यहाँ पर बात की जा रही है कि, अ, इंटरमीडिएरी का मतलब क्या है। बेसिकली जिसके 50 लाख से ऊपर रजिस्टर्ड यूज़र होंगे वो इंटरमीडिएरी के रूप में इसमें इंक्लूड होता है। व्हाट्सएप ये बोलता है कि अगर हम ट्रेसेबिलिटी वाले कंसेप्ट पर जाएंगे तो पहले तो ये इतना ज़्यादा फ्रूटफुल नहीं है, इसका कोई इतना प्रॉफिट नहीं है, बेनिफिट नहीं है। लेकिन दूसरा ये है कि अगर हम इसमें जाएंगे तो एंड टू एंड इंक्रिप्शन, यानी एक व्यक्ति ने मैसेज भेजा दूसरे ने प्राप्त किया, यानी सेंडर और रिसीवर के बीच में जो दो ही व्यक्ति उसको पढ़ पाते हैं, तो उसका भी कहीं ना कहीं ये ब्रेक होगा और ये क्लियर कट वायलेशन होगा राइट टू प्राइवेसी को लेकर, ठीक है। तो इस चीज़ को लेकर दोनों के बीच में इश्यूज है। हालांकि ministry of electronics and IT ये बोलती है कि हमारा ये जो ट्रेसेबिलिटी मेजर है वो लास्ट रिजॉर्ट के रूप में, यानी सरकार के पास कोई ऑप्शन नहीं होगा तो उसी के बेसिस पर यूज़ किया जाएगा। और इसको लेकर बताया गया कि इनका पर्पज़ बेसिकली क्या है, प्रिवेंशन करना, डिटेक्शन करना, इन्वेस्टिगेशन करना और प्रोसिक्यूशन करना और पनिशमेंट ऑफ एन ऑफेंस, यानी अगर कोई इस तरह का क्राइम है, फॉर एग्जांपल भारत की सॉवरेनिटी और इंटीग्रिटी ऑफ इंडिया, यानी भारत की एकता, संप्रभुता और अखंडता को प्रभावित करने वाली कोई चीज़ें हैं, चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज़ को लेकर मटेरियल हो, या इस तरह का पनिशेबल और विद इम्प्रिजनमेंट वाला जो प्रोविज़न है जिसमें एक साल, पाँच साल से ऊपर या सात साल से ऊपर, यानी एक जिसमें सज़ा का ज़्यादा प्रोविज़न है, उस तरह के केसेस के अंदर इसमें ट्रेसेबिलिटी वाले कंसेप्ट को लागू किया जा सकता है। दूसरा यहाँ पर यह भी बताया गया है कि पुट्टुस्वामी जजमेंट की जो बात करता है व्हाट्सएप राइट टू प्राइवेसी, उसके अंदर भी रिजनेबल रिस्ट्रिक्शन, यानी राइट टू प्राइवेसी भी अपने आप में एब्सोल्यूट राइट नहीं है कि उसके ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं लगाया जा सकते। इसके बाद यहाँ पर बात की जा रही है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ये रूल्स एंड रेगुलेशन तो लेकर आती है, लेकिन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास पहले ही एनक्रिप्टेड डेटा को यूज़ करने को लेकर, एक्सेस करने को लेकर कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन है। For example sixty nine by three of the I T act rules seventeen and thirteen of two thousand nine surveillance rules, इस तरह के रूल्स एंड रेगुलेशन पहले से ही बात है जिसमें डी डीक्रिप्शन कर सकते हैं या जो एक तरीके से एंड टू एंड इंक्रिप्शन है उसको ब्रेक कर सकते हैं या उसमें कहीं ना कहीं एक्सेस कर सकते हैं, टेक्निकली एबिलिटी उनके पास या प्रोविजन इस तरह के हैं। तो क्या नए रूल्स की रिक्वायरमेंट है, इनको लेकर भी डिबेट और आर्ग्यूमेंट्स है। तो यहाँ पर लास्ट में बात करता है कि गवर्नमेंट को इन रूल्स को लागू करने से पहले दो तीन इन्फॉर्मेशन ज़रूर चाहिए कि पहला आईटी एक्ट 2020 के अंदर ही वो चेंज कर सकते हैं, 2000 के अंदर, सॉरी 2020 नहीं 2000 के अंदर चेंज कर सकते थे, और एक लंबे टाइम से जो डेटा प्रोटेक्शन बिल को लेकर पेंडिंग डिमांड वो कंप्लीट कर सकते हैं या उसको लीगल प्रोविजंस के थ्रू लीगलाइजेशन कर सकते हैं, लेजिस्लेशन के थ्रू। तो ये कुछ चीज़ें, ये प्रोविज़न बताए गए जिसके थ्रू ये जो इश्यूज़ हुआ है दोनों के बीच में, गवर्नमेंट और व्हाट्सएप या गवर्नमेंट वर्सेस सोशल मीडिया, इसमें अलग अलग सोशल मीडिया ग्रुप्स है जिसमें व्हाट्सएप है, फेसबुक है या ट्विटर है, दूसरी जितनी भी सोशल मीडिया एप्लीकेशन आती है। इनके अलावा व्हाट्सएप के साथ प्राइवेसी इनकी जो पॉलिसी है व्हाट्सएप की, अपडेटेड पॉलिसी की डेटा शेयर करने को लेकर, इनको लेकर भी डिबेट। तो इसमें दोनों पक्ष है, सरकार का एक अपना पक्ष है, व्हाट्सएप का अपना पक्ष है। तो अगर आपसे एनालिटिकल अप्रोच में पूछा जाए तो दोनों तरीके से अपना ओपिनियन रखें, वन साइडेड नहीं या बायसनेस नहीं होनी चाहिए। जिस हिसाब से सवाल हो उसी हिसाब से हम लोग जो है आंसर करेंगे। इसके बाद नो कमेंट्स करके एक आर्टिकल दिया गया है। ये आर्टिकल बेसिकली नाओमी ओसाका एक फेमस टेनिस प्लेयर है जापानीज, इन्होंने एक तरीके से बॉयकॉट किया है फ्रेंच ओपन का, और फ्रेंच ओपन में जो एक तरीके से एक प्रेस ब्रीफिंग होती है, फॉर एग्जाम्पल आपने देखा हो क्रिकेट के बाद भी जब मैच होता है तो उसके बाद एक पोस्ट मैच कॉन्फ्रेंस होती है जिसमें जर्नलिस्ट जो है क्वेश्चन पूछते हैं। तो इन्होंने ये बोला कि मैं इसका बॉयकॉट करती हूँ। बॉयकॉट क्यों करते हैं? तो इन्होंने ये रीज़न बताया गया कि कई बार इस तरह के क्वेश्चन होते हैं जो बहुत ही इनसेंसिटिव होते हैं या कहीं ना कहीं उनको मेंटल हेल्थ इश्यूज क्रिएट कर सकते हैं उनके क्वेश्चन। लेकिन सवाल ये उठता है कि अगर इस तरह के क्वेश्चंस को हम लोग बिल्कुल स्किप कर देंगे, ठीक है, कई बार इस तरह के क्वेश्चन होते हैं, जैसे इंडियन कॉन्टेक्स्ट में ही बात करें, एम एस धोनी ने जब रिटायरमेंट अनाउंस करी तो उन्होंने मीडिया के साथ बातचीत करके नहीं बल्कि एक इंस्टाग्राम पे पोस्ट लिखा और इसमें अनाउंस किया। और इन सब चीज़ों को लेकर इसलिए भी कहीं ना कहीं मीडिया में बहुत सारे सवाल उठते हैं और इसीलिए बोला जाता है नो कमेंट्स करके। तो जैपनीज़ टेनिस प्लेयर का इस तरीके से डिसीज़न लेना और आने वाले टाइम में क्योंकि उनके अगेंस्ट ये वहाँ पर क्रिकेट और ग्रैंड स्लैम्स में डिफरेंस है, क्योंकि ग्रैंड स्लैम के अंदर ये प्रोविज़न है कि अगर आप मीडिया के साथ इंटरेक्शन नहीं करते तो अब आपके ऊपर जो है फाइन इम्पोज किया जाता है और फोर्टीन थाउजेंड के आसपास डॉलर इतनी अमाउंट शायद ये उनके ऊपर फाइन लगाया गया कि आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस को लेकर जो पार्टिसिपेशन नहीं किया। और कई बार इस तरह की चीज़ें होती है। तो इसमें दो तीन चीज़ें हैं, क्या स्पोर्ट्समैन और क्या मीडिया में जो एक तरीके से जो क्वेश्चनिंग होती है उनका लेवल क्या है और उस उसका कितना इम्पोर्ट इफ़ेक्ट पड़ता है खिलाड़ियों के ऊपर, एथलीट के ऊपर, उन सबको लेकर एक साइकोलॉजिकल टाइप में ये आपको आर्टिकल नज़र आएगा। तो एग्जाम से बहुत ज़्यादा रिलेट नहीं करता, लेकिन आप इसको एज ए स्टोरी टाइप में पढ़ सकते हैं। इसके बाद पेज नंबर सेवन पे अगर हम बात करें, the Indian model of coexistence करके एक आर्टिकल है। ये बेसिकली आर्टिकल डिस्कशन करता है रीजन में जो इसराइल और फिलिस्तीन के बीच में इशू हुआ उनके सॉल्यूशन को लेकर कैसे नॉन वायलेंस एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है और भारत से क्या चीज़ जो है दोनों ग्रुप या दोनों कंट्रीज सीख सकती है। तो रिसेंटली कई सारी चीज़ें हुई, जैसे इसराइल और हमास के बीच में एक तरीके से गाज़ा स्ट्रिप में वॉयलेंस हुई और लगभग ग्यारह दिन तक जो दोनों कंट्रीज़ के बीच में, दोनों हमास को मैं कंट्री नहीं कहूँगा लेकिन दोनों ग्रुप्स के बीच में इश्यूज हुआ या रॉकेट फायर किए गए। तो यहाँ पर कई सारी चीज़ें आपको पढ़ने को मिलेगी इस पर्टिकुलर एडिटोरियल के अंदर। सबसे पहले तो यहाँ पर आपको कई सारे वर्ड्स जो है देखने को मिलेंगे। फॉर एग्जांपल अब्राहमिक मोनोथीज्म करके एक वर्ड यूज़ किया गया है, यानी यहाँ पर इस पर्टिकुलर होली लैंड बोला जाता है जेरूसलम को, और इसमें तीन रिलीजन बेसिकली इसमें बोला जाता है। मोनोथीज्म का मतलब होता है कि यहाँ पर एक ईश्वर में विश्वास करने वाले या एक ईश्वरवाद बोल सकते हैं, जुडाइज्म है, क्रिश्चियनिटी है, इस्लाम है, या यहूदी है, ईसाई है और मुस्लिम, ये तीन रिलीजन की कहीं ना कहीं ये मानते हैं कि ये एक होली लैंड की तरह इस पर्टिकुलर रीजन के अंदर है। इनके अलावा कोई भी ज्यूज़ हो, क्रिश्चियन हो, मुस्लिम हो, वो इस बात को लेकर डिनाई नहीं करता कि वहाँ पर इजरायली ब्रांच की भी कहीं ना कहीं एंसेस्टर रहे हैं या उनमें कहीं ना कहीं एक तरीके की प्रेजेंस रही है। लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे ईस्टर्न जेरूसलम के अंदर फिलिस्तीन ये बोलता है कि हमारा रीजन है और यहाँ पर एक इम्पोर्टेंट मस्क है या मस्जिद है अल अक्सा मस्क, और इसको लेकर भी 2021 में जो डिबेट हुआ कि इसके बिल्कुल बाहर पूरी तरीके से इजरायली फोर्सेस ने इसको एक तरीके से बैरिकेड किया, उसके बाद इश्यूज क्रिएट हुआ दोनों के बीच में। अल अक्सा मस्क जो मानी जाती है जो इस्लाम रिलीजन में एक उनकी प्रॉपर आप बोलते हैं या जिसमें एक होली बुक जिसको बोलते हैं कुरान, उसके अंदर ये मेंशन किया गया कि फर्स्ट किबला जो होता है डायरेक्शन ऑफ द प्रेयर, एक वर्ड यूज़ किया गया किबला। ये भी UPSC ने एक बार पूछा था कि किबला का मतलब क्या होता है इस्लाम रिलीजन के अंदर, तो डायरेक्शन ऑफ प्रेयर होती है मुस्लिम्स के लिए। तो यहाँ पर भी इसमें मेंशन किया गया है कि और माना जाता है कि अल अक्सा मस्क जो है तीसरी इंपॉर्टेंट या तीसरा holy place, third important holy place है इस्लाम रिलीजन के अंदर। और इसी चीज़ को लेकर यहाँ पर क्या इसमें एक तरीके से कनेक्टिविटी एसोसिएशन है पर्टिकुलर रीजन में या जेरूसलम को लेकर क्रिश्चियन, इस्लाम और जुडाइज्म या आप देखेंगे अब जो यहूदी रिलीजन है उनके ज्यूज़ के बीच में क्या रिलेशन है उनको लेकर भी यहाँ पर डिस्कशन किया गया। इनके अलावा एक ब्रीफ हिस्ट्री के बारे में बताया गया, 1948 में एक रेजोल्यूशन पास किया गया कि इसराइल को बनाया जाएगा और ज्यूज़ और अरब्स के बीच में जो है वो बाउंड्री को ये लैंड को डिवाइड किया जाएगा। इनके बाद एक हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है कि इसराइल और अरब कंट्रीज़ के बीच में जब जब वार हुआ है तो इसराइल ने न केवल अरब कंट्रीज़ को हराया बल्कि एक तरीके से और ज़्यादा टेरिटरी को क्लेम भी किया है। 1967 में सिक्स डे वार हुआ जिसमें उन्होंने न केवल इन कंट्रीज़ को हराया बल्कि इजिप्ट का सिनाई पेनिनसुला और सीरिया का गोलन हाइट को भी कैप्चर किया। 1973 में योम किपर वार हुआ, उसके अंदर भी इन्होंने अरब कंट्रीज़ को हराया। अरब कंट्रीज़ जब एक तरीके से आप देखेंगे, अरब कंट्रीज़ हो सकता है आपको फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नज़र आए, लेकिन अगर आप DEFENCE में या टेक्नोलॉजी में बात करते हैं बहुत पीछे नज़र आएगी इसराइल की, इसलिए ये कहीं ना कहीं इनसे हारे। लेकिन क्या वॉयलेंस से अब तक इसराइल और फ़िलिस्तीन के बीच में इशू सोल्व हुआ और क्या इसराइल और फ़िलिस्तीन के बीच में टू स्टेट सॉल्यूशन पॉसिबल है? तो इसमें इसी को लेकर एक डिबे-, डिबेट है कि टू स्टेट सॉल्यूशन तभी पॉसिबल होता है जब इसराइल जो है, जो ऑक्यूपाइड लैंड है फ़िलिस्तीन की, उसको रिलीज़ करे और जो एक तरीके से रिफ्यूजीज़ हैं फ़िलिस्तीन की वो वापस अपनी टेरिटरी के अंदर आए और एक पीसफुल कोएग्जिस्टेंस दोनों के दोनों करें। और इसमें भारत का मॉडल जो कैसे हेल्प कर सकता है उसके बारे में बताया गया कि भारत में जो कंसेप्ट है डेमोक्रेसी का, सेकुलरिज्म का, कि कैसे अलग-अलग रिलीजियस ग्रुप, एथनिक, लिंग्विस्टिक और अदर डाइवर्सिटीज़ के साथ-साथ कैसे पीसफुल कोएग्जिस्ट करते हैं एक दूसरे के साथ, उसमें सीखा जाता है। ऐसा नहीं जैसे यूरोपियन मॉडल जो है, जैसे नाजी जर्मनी में किया गया या जर्मनी में यहूदियों के साथ जो किया गया, उनके माँ बड़े लेवल पर उनकी हत्या कर दी, इस तरह के कंसेप्ट जो है वो इस तरह के केसेस को या इसराइल और फ़िलिस्तीन के बीच में जो इश्यूज़ है उनको सोल्व करने में हेल्प नहीं करते। भारत का जो मॉडल है डेमोक्रेसी का, सेकुलरिज्म का, जिसमें अलग-अलग रिलीजन, क्षेत्र, धर्म, जाति, भाषा, उन सब के बीच में कैसे पीसफुली कोएग्जिस्ट करते हैं हम लोग, इनको लेकर जो है वो सीखा जा सकता है और कैसे इंपॉर्टेंट ये रोल प्ले कर सकता है। तो टू स्टेट सॉल्यूशन जो है वो एक तरीके से तभी सॉल्यूशन करेगा जब फिलिस्तीन जो है लैंड को, जो ऑक्यूपाइड लैंड उसको रिलीज़ करेगा। और दूसरा यहाँ पर एक और इम्पोर्टेंट बात है कि पीसफुल कोएग्जिस्टेंस के लिए दोनों का कंसल्टेशन करना, बातचीत करना बहुत ज़रूरी है। और इस तरह के जो ग्रुप्स है, हमास हो या दूसरे जो इस तरह के मिलिटेंट ग्रुप है जो अटैक करते हैं या एक दूसरे के जो रिलेशन उसको और ज़्यादा प्रभावित करते हैं, उनको जो है वो रोकना पड़ेगा, तभी इस तरह की चीज़ें ज़्यादा सक्सेसफुल हो सकती है। इसके बाद पेज नंबर एट पे हम लोग डिस्कस करेंगे कुछ इन्फॉर्मेशन। देखिए पेज नंबर एट को पर, एट को लेकर कई सारी इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिलेगी। For example central Vista project को लेकर दिल्ली हाई कोर्ट ने बोला कि या उनके अगेंस्ट जो एक पिटीशन फाइल की गई थी सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट या ऐसा प्रोजेक्ट जिसमें पार्लियामेंट, वाइस प्रेसिडेंट हाउस या प्राइम मिनिस्टर रेजिडेंस जो बनाए जाने नए, तो उनको लेकर दिल्ली हाई कोर्ट ने पिटीशन फाइल करी गई कि इसको रोका जाए। तो इस पीआईएल के अंदर ये बोला गया और इसी को लेकर दिल्ली हाई कोर्ट ने बोला है कि ये जो इसेंशियल प्रोजेक्ट है और इसके पब्लिक इंपॉर्टेंस है, या इस बेसिस पर हम लोग जो डिसमिस करते हैं आपकी पीआईएल को या पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन को। इनके अलावा ये भी बताया गया कि इस प्रोजेक्ट के अंदर कोविड नाइन्टीन जो प्रोटोकॉल है उनको फॉलो किया जा रहा है, उसका कोई भी वॉयलेशन जो है वो यहाँ पर नहीं किया जा रहा है। इन सब के बीच में एक और जो राइट हैंड साइड इंफॉर्मेशन आएगी, जैसे जूही चावला जो है एक बॉलीवुड एक्ट-, एक्ट्रेस है, उन्होंने अभी दिल्ली हाई कोर्ट के अंदर फाइव जी टेक्नोलॉजी को लेकर एक एप्लीकेशन या पिटीशन फाइल करी है। ये एप्लीकेशन बेसिकली क्या है, इन्होंने बोला है कि फाइव जी टेक्नोलॉजी जब इम्प्लीमेंट की जाएगी उसके बारे में ट्रायल्स होंगे तो उसके बारे में प्रॉपर डेटा होना चाहिए कि क्या फाइव जी टेक्नोलॉजी का हेल्थ पर, लाइफ पर, ऑर्गन और लिम्ब ऑफ अडल्ट या चाइल्ड, फ्लोरा और फोना, इन पर क्या इफेक्ट पड़ेगा, इनके बारे में इंफॉर्मेशन दी जाए। और इसके अलावा इन्होंने ये बोला कि जब दो जून को इसके बारे में या पिटीशन के अंदर एक डायरेक्शन के बारे में बोला गया है कि एस ई आर बी यानी science and engineering research board government इस बारे में क्या सोचते हैं, जो क्रिटिसिज्म होता है और क्या इम्पैक्ट होगा फाइव जी टेक्नोलॉजी का, उसके बारे में भी। इनके अलावा इस पिटीशन के अंदर बताया गया कि एक स्टडी कंडक्ट करवाई जानी चाहिए जिसमें Indian council of medical research हो, सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड हो, telecom regulatory authority of India हो, ये रिस्पेक्टिव स्टडी करवाई इस इश्यू को लेकर, ताकि फाइव जी टेक्नोलॉजी के अलग-अलग सेक्टर के अंदर जो इफेक्ट होगा उसका एनालिसिस किया जा सके।
इसके बाद यहाँ पर एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है। ट्विटर को मा-, ट्विटर, अ, के मामले में दिल्ली हाई कोर्ट ने बोला है कि वो रूल्स एंड रेगुलेशन फॉलो करने उनको पड़ेंगे, यानी ये उनको कंपाइलेशन है, उनके लिए कंपलसरी है। हालांकि उन्होंने सेंट्रल गवर्नमेंट को भी नोटिस भेजा है दिल्ली, अ, हाई कोर्ट ने, और इसी कॉन्टेक्स्ट में, अ, ट्विटर ने एक तरीके से जो दिल्ली हाई कोर्ट के अंदर पिटिशन फाइल करी थी information technology guidelines and digital ethics code के मामले में कि क्या रेजिडेंट ग्रीवेंस ऑफिसर जो रूल नंबर 4 है उसके अंदर अपॉइंट करना ज़रूरी है या नहीं है, तो उन सब चीज़ों को लेकर दिल्ली हाई कोर्ट ने बोला कि आपको ये रूल्स एंड रेगुलेशन जो है वो फॉलो करने पड़ेंगे या आपके ऊपर ये डेफिनेटली ये लागू होते हैं। इसके बाद इसी पेज पे छोटी-छोटी इन्फॉर्मेशन आपको नज़र आएगी, लेकिन इंपॉर्टेंट है। DEFENCE मिनिस्ट्री ने नोटिफाई करा 108 नेगेटिव इंपोर्ट्स को। नेगेटिव इंपोर्ट्स का मतलब बेसिकली क्या है, यानी DEFENCE सेक्टर में हम लोग आत्मनिर्भर एक वर्ड यूज़ किया जाता है, या सेल्फ रिलायंट बने, आत्मनिर्भर बने, उस चीज़ को लेकर DEFENCE मिनिस्ट्री ने ये बोला है कि ये आइटम जो है वो हम लोग इंडिजीनियस लेवल पर या, अ, स्वदेशी रूप पर डेवलप करेंगे, और इसको बोला गया है पॉजिटिव इंडिजनाइजेशन लिस्ट करके। इसका मतलब क्या है कि ये लोग, अ, ये जो आइटम्स होंगे ये हम अपने कंट्री में या अपनी, अ, इंडस्ट्री के द्वारा जो है मैन्युफैक्चर करेंगे, इनमें इंपोर्ट नहीं करेंगे, राइट। तो यहाँ पर कई सारे आइटम्स के बारे में बात करते हैं, जैसे यहाँ पर, अ, complex systems like sensors, uh, simulator, weapons and ammunition like helicopters, next generation, uh, corvettes है, या airborne early warning and control system है, टैंक इंजन्स है, medium power radar for mountains, medium range surface to air missile, weapon system, many more, इस तरह के, इस तरह के आइटम जो है उसमें इंक्लूड किए गए हैं। और इनके अलावा दो चीज़ें कि डोमेस्टिक प्रोड-, एक तरीके से प्रोडक्शन को इंक्रीज़ करना, डोमेस्टिक रिसर्च को बढ़ावा देना, या फ्रेश इन्वेस्टमेंट टेक्नोलॉजी के मामले में हो, इन सबको बूस्टअप करना, माइक्रो स्मॉल और मीडियम, मीडियम इंटरप्राइजेज को भी बूस्टअप करना इसका पर्पज़ होगा। इनके अलावा यहाँ पर ये भी बोला गया कि जो हमारी DEFENCE पॉलिसी होगी उसमें हम लोग न केवल डेवलप करेंगे बल्कि आने वाले टाइम में एक्सपोर्ट भी करेंगे, और वो तभी होगा जब हम, हम अपने लोकल लेवल पर इस तरह का प्रोडक्शन जो है उसको बूस्टअप करें। इसके बाद पेज नंबर 9 पे एक दो इन्फॉर्मेशन जो छोटी-छोटी आपको नज़र आएगी। फॉर एग्जांपल यहाँ पर आप देखेंगे मेघालय के अंदर एक डायनामाइट ब्लास्ट होता है जिसमें 5 लोग ट्रैप होते हैं, और यहाँ पर एक प्लेस न्यूज़ में आया ईस्ट जयंतिया हिल। मेघालय की अगर आप ज्योग्राफिकल लोकेशन देखेंगे तो बिल्कुल यूनिक सी है, और 3 हिल्स जो मेजर मानी जाती है, गारो, खासी और जयंतिया। तो ये वाले जो ईस्टर्न जयंतिया है, गारो, खासी और जयंतिया, 3 हिल्स जो है मेघालय के अंदर मेजर है। तो यहाँ पर, अ, माइंस के अंदर एक डायनामाइट विस्फोट हुआ और 5 लोगों उसमें ट्रैप हो गए। तो यहाँ पर कई बार माइंस को लेकर, क्वेरिंग को लेकर मेघालय जो है न्यूज़ में रहता है, कोल माइंस को लेकर और कोल ट्रैप्स को लेकर, रेड्स माइंस को लेकर भी कई बार न्यूज़ में रहा। तो इस तरह के क्वेश्चन जो है ये माइंस के बारे में या आप जितने मिनरल्स हैं कहाँ पर उसकी प्रेजेंस, उसको लेकर सवाल हो सकते हैं। तो जो माइंस एंड मिनरल्स करके एक यूनिट मिलेगी आपको ज्योग्राफी में, वो आपको ज़रूर पढ़नी है, आपको बिल्कुल हेल्प करेगी UPSC के पर्सपेक्टिव से भी। और जब भी आप मिनरल्स के बारे में, माइंस के बारे में पढ़ें तो ज़रूर आप उसमें मैपिंग के साथ पढ़ें ताकि कंसेप्ट जो और ज़्यादा क्लियर हो। इसके बाद इसी पेज पे जो एक और इन्फॉर्मेशन है, इस पेज पे सेकंड इन्फॉर्मेशन है, ये हो सकता है कि आने वाले टाइम में नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन जो है वो उसके चेयरमैन जस्टिस मिश्रा हों। ये जो नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन की यहाँ पर बात की जा रही है, इसको अगर 2021 में आप एग्जामिनेशन देने जा रहे हैं तो प्लीज़ इसको 5 स्टार करके एक हेडलाइन डाल लीजिए, बिकॉज इसमें कई सारे अमेंडमेंट किए गए थे पिछले कुछ सालों में या एक दो साल पहले। और इसमें अमेंडमेंट में आप देखेंगे इसके जो प्रोसीजर है कि कौन नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन का चेयरपर्सन हो सकता है, उसका टर्म कितना होगा, उन सब चीज़ों को लेकर। तो इसको लेकर एक हाई पावर्ड रिकमेंडेशन कमेटी है, इन्होंने रिकमेंडेशन करा है कि जस्टिस अरुण कुमार मिश्रा ये नए चेयरपर्सन हो सकते हैं नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन के। इस हाई पावर्ड कमेटी के अंदर जो मेंबर शामिल है उसमें प्राइम मिनिस्टर है, होम मिनिस्टर है, deputy chairman of the Rajya Sabha है, लोकसभा स्पीकर है या leader of opposition in the Rajya Sabha, ये लोग जो है पांच लोग इसमें शामिल हैं। और इसमें मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, कई सारे अमेंडमेंट हुए थे ह्यूमन राइट्स कमीशन को लेकर, इस बिल एक अमेंडमेंट बिल लाया गया था, तो उसको लेकर आप ज़रूर पढ़िएगा क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। और आप जो लक्ष्मीकांत जो बुक आई है उसमें अपडेटेड वर्जन में भी मिल जाएगा आपको कि ये इसमें क्या-क्या चीज़ें चेंज की गई, नहीं तो आप नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन भी आप लिख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद पेज नंबर टेन पे एक ही छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, ये यहाँ पर आप देखेंगे कि वैक्सीनेशन जो है वो ईयर एंड तक जो डेडलाइन है वो कहीं ना कहीं इसमें कवर करना या 94 करोड़ अडल्ट पॉपुलेशन को वैक्सीनेशन करने को लेकर शॉर्ट जो वैक्सीनेशन है अभी भी हमारे पास शॉर्ट है, या जो नंबर है या जो डेली बेसिस पर हम वैक्सीनेशन कर रहे हैं वो कहीं ना कहीं अभी भी इतना अच्छा नहीं है, इतने बड़े लेवल पर आपको नज़र नहीं आएगा। और भारत में अभी जो वैक्सीनेशन का प्रोसेस है उसको और ज़्यादा रैंप अप करना पड़ेगा। और हमारे पास कैपेसिटी है कि हम हंड्रेड लाख यानी एक सौ लाख या दस लाख दस मिलियन डोजेज जो है डेली बेसिस पर वैक्सीनेट कर सकते हैं। ऐसा हमने टारगेट अचीव भी किया पोलियो के केस में, जब कुछ ही दिनों के अंदर हमने थर्टी मिलियन चिल्ड्रंस को जो है वो पोलियो ड्रॉप्स के जो है वो उनको कहीं ना कहीं एडमिनिस्ट्रेट की थी। तो इस तरह की चीज़ें की जा सकती है। और आशा वर्कर्स का इसमें इंपॉर्टेंट रोल हो सकता है, या ऑक्सिलरी नर्सिंग मिडवाइफ का एक इंपॉर्टेंट रोल इस पर्टिकुलर कॉन्टेक्स्ट में देखने को मिल सकता है, ठीक है। इसके बाद पेज नंबर 11, पेज नंबर 11 जो है वो वर्ल्ड अफेयर या फॉरेन में दुनिया में क्या चीज़ें चल रही हैं उनके बारे में है। यहाँ पर एक मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ आई है और ये न्यूज़ बेसिकली क्या है, चाइना में बर्थ का जो बर्थ रेट है वो डिक्लाइन हुई और उन्होंने अलाउ किया कि जो कपल्स हैं वो थर्ड चाइल्ड को भी रख सकते हैं। चाइना में देखो दो तीन पॉलिसी ऐसी आई, पहले 1970 के आसपास वन चाइल्ड पॉलिसी हुई, इसमें एक तरीके से पॉपुलेशन ग्रोथ को कंट्रोल करना या रोकना एक टारगेट था। उसके बाद इनकी सेकंड चाइल्ड पॉलिसी आई कि क्योंकि बर्थ रेट बहुत ज़्यादा डिक्लाइन हो रही थी और एजिंग पॉपुलेशन जो इंक्रीज़ हो रही थी। उसके बाद 15-16 के आसपास टू चाइल्ड पॉलिसी आई, वो भी ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं हुई। और अब जो है थर्ड चाइल्ड पॉलिसी यानी कपल्स को परमिशन दी जाएगी वो तीन बच्चों तक रख सकते हैं या तीन बच्चे जो है वो हो सकते हैं। तो इसको लेकर अभी डिसीजन लिया गया, रिलैक्सेशन दिया गया और ये डिसीजन लिया गया 25 मेंबर पोली पोलित ब्यूरो में, जिसको चेयर करते हैं चाइना के प्रेसिडेंट और कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना के जनरल सेक्रेटरी शी जिनपिंग। और 2021-25 के लिए जो प्लान है 14 फाइव ईयर प्लान, उसके अंदर ये इंक्लूड किया जाएगा। अब ये इंक्लूड क्यों किया जाता है? चाइना ने रिसेंटली अपना सेंसस जो है जनगणना रिलीज़ करी थी, उसके अंदर उन्होंने डिस्कशन बताया भी था कि उनकी पॉपुलेशन जो है उसके अंदर कई सारी चीज़ें ड्रेस्टिक चेंज आपको देखने को मिलेंगे। इसके अंदर ये बताया गया 2020 के अंदर चाइना की पॉपुलेशन 1.41 बिलियन है, 2010 से 72 मिलियन इसमें इंक्लूड हुए। टोटल जो ग्रोथ रेट रही वो 5.38% थी। एनुअल ग्रोथ रेट की बात करें तो केवल 0.53% थी। अब यहाँ पर डायर सिचुएशन एक वर्ड यूज़ किया गया। डायर सिचुएशन का मतलब क्या है कि अगर पॉपुलेशन में इंक्रीज नहीं होता है, पॉपुलेशन में इंक्रीज इन द सेंस कि अगर केवल एजिंग पॉपुलेशन बढ़ेगी, फॉर एग्जांपल 60 प्लस से ऊपर वाले, तो डिपेंडेंसी जो है स्टेट गवर्नमेंट के ऊपर या सरकार के ऊपर बहुत ज़्यादा जिम्मेदारी बढ़ती है, क्योंकि जो सिक्सटी प्लस माने जाते हैं डिपेंडेबल है कि वो सरकार पर निर्भर है, उनको लेकर चाहे वो हेल्थ केयर को लेकर हो, इंश्योरेंस को लेकर हो, पेंशन को लेकर हो, डेफिनेटली सरकार का खर्चा बढ़ता है और ये इंक्रीज हुआ। दूसरा जो एजिंग सॉरी वर्किंग पॉपुलेशन है 15 से 59 का एज ग्रुप, वहाँ पर कुछ कमी देखने को मिली। दोनों कॉन्टेक्स्ट में ज़रूरी था कि इसको इसके बारे में रिवाइज़ किया जाए पॉपुलेशन को या इस पॉलिसीज़ को लेकर। हालांकि अभी भी वहाँ के जो लोग हैं लोकल लेवल पर वो ये मानते हैं कि वो नहीं चाहते कि बहुत ज़्यादा बच्चे हों, बिकॉज फाइनेंशियल कुछ रीजंस हैं और एट्रीब्यूट करते हैं फाइनेंशियल रीजंस की वजह से। अभी भी एक पोल किया गया जिसमें ट्वेंटी एट थाउजेंड लोगों ने कहा कि वो इस तो कंसिडर नहीं करते कि तीन बच्चे हों। और ये क्योंकि अभी भी आप देखेंगे आ, इंडिया में भी ये कंसेप्ट है, बहुत रेयर केसेस में अलग बात है, लेकिन अभी भी फाइनेंशियली एक मेजर इशू प्ले करता है। बहुत ज़्यादा बच्चे या उनको फाइनेंशियली कुछ इश्यूज है कि बच्चे बहुत ज़्यादा ना हों, जिसकी वजह से उनको प्रॉब्लम फेस करनी पड़े। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे सऊदी अरेबिया और ईरान के बारे में डिस्कशन किया गया। सऊदी अरेबिया और ईरान के रिलेशन जो है 2016 में डिप्लोमेटिक कट हुआ था, क्योंकि 2016 के अंदर ईरान के जो शिया क्लेरिक है उनकी हत्या कर दी गई थी। उन सब के बीच में अभी डिस्कशन हुआ कि इराक में दोनों कंट्रीज़ के जो रिप्रेजेंटेटिव है बातचीत कर रहे हैं और फिर से दोनों कंट्रीज़ के रिलेशन को एक तरीके से फिर से एस्टेब्लिशमेंट करने को लेकर डिस्कशन कर रहे हैं। सऊदी अरेबिया, ईरान और मलेशिया, पाकिस्तान, इस्लामिक कंट्रीज़ के अंदर ये कंट्रीज़ ऐसी है जो अलग अलग रिप्रेजेंट करती है और अलग अलग एक तरीके से चाहते हैं कि हम इस पर्टिकुलर रीजन को या पर्टिकुलर ग्रुप को या इस्लामिक कंट्रीज़ को चेयर करें, लीड करें। हालांकि सऊदी अरेबिया और ईरान के अगर रिलेशन स्मूथ होते हैं तो डेफिनेटली कई जगह पर ये बेनिफिट करेंगे। फॉर एग्जांपल यमन में जो दोनों कंट्रियाज आपस में या इनडायरेक्टली फाइट कर रही, वहाँ पर एक पीस एस्टेब्लिशमेंट की जा सकती है। कई जगह पर एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं अगर इन दोनों कंट्रीज़ के बीच में ये सक्सेसफुल होता है तो। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे बाशान चार करके एक आइलैंड है और इस आइलैंड के अंदर रोहिंग्याज को बांग्लादेश ने जो है वो बसाया है। इसको लेकर यहाँ पर प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि यहाँ पर इनको ऐसी जगह पर बसाया गया जहाँ पर ये आइलैंड जो है साइक्लोन प्रोन आइलैंड है और साइक्लोन प्रोन के आसपास ह्यूमन कंडीशन या ह्यूमन जो ह्यूमन ह्यूमन कंडीशन है वो बिल्कुल अच्छी भी नहीं, अच्छी नहीं है। और इसी कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पर बोला गया है और यूनाइटेड नेशन ह्यूमन राइट्स का जो काउंसिल है वो भी इनसे बातचीत करेंगे, कमीशन ही बात करेगा कि पर्टिकुलर आपके कंसर्न क्या है, इश्यूज़ क्या है, राइट। इसके अलावा इस पेज पे कोई ख़ास इन्फॉर्मेशन इतनी नहीं है जो कि बहुत ज़्यादा एग्जाम से रिलेट करे। और पेज नंबर ट्वेल्व पे दो छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन है कि वैक्सीनेशन जो वो इम्पोर्टेंट है इकोनॉमी की हेल्थ के लिए, और क्योंकि ये मदद करता है वैक्सीनेशन से इकोनॉमी को खोलने को लेकर, बूस्टअप करने को लेकर, एक्टिविटीज़ को शुरू करने को लेकर, इकोनॉमिक इम्पैक्ट को जो है वो लॉकडाउन के थ्रू या वैक्सीनेशन के थ्रू ही कहीं ना कहीं रिड्यूस किया जा सकता है नेगेटिव इम्पैक्ट को, और उसमें बूस्टअप किया जा सकता है। और सेकंड जो है फिस्कल डेफिसिट के बारे में बताया गया कि फिस्कल डेफिसिट जो है जो एक्सपेक्ट किया गया था, फोरकास्ट किया गया था, उससे कम देखने को मिल सकता है 9.2 परसेंट दो हज़ार बीस इक्कीस के आसपास। और ये फोरकास्ट जो है वो कहीं ना कहीं 9.5 किया गया था, अभी इसमें 9.2 परसेंट का एक फिस्कल डेफिसिट देखने को मिलेगा। फिस्कल डेफिसिट क्या होता है उसके बारे में आप सर्च करके नीचे कमेंट करेंगे। मैंने तीन चार बार लगातार बताया फिस्कल डेफिसिट के बारे में, तो ये अब आप करना नीचे कमेंट। इनके अलावा फिस्कल डेफिसिट जो है 2021-22 में में जो इंक्रीज होगा कि बढ़ेगा घटेगा, उन सब चीज़ों को लेकर भी डिबेट है, क्योंकि 2021-22 का जब बजट प्रेजेंट किया गया था तभी टारगेट रखा गया था कि फिस्कल डेफिसिट जो है 6.8 परसेंट तक होगा, लेकिन अभी जैसे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने 99,000 के आसपास आसपास जो है 99,122 करोड़ रुपए ट्रांसफ़र करें गवर्नमेंट को। इसके अलावा डेफिनेटली जो है इंक्रीज एक्सपेंडिचर जो गवर्नमेंट का बढ़ेगा, चाहे वो मनरेगा हो या कैश ट्रांसफ़र हो, फूड ग्रेन्स हो, इन सब चीज़ों को लेकर। तो आने वाले टाइम में क्या भारत में फिस्कल डेफिसिट कम होगा, इसको लेकर भी डिबेट और डिस्कशन है। इनके अलावा fiscal responsibility and budget management act जो है वो न्यूज़ में रहा था 2003 वाला, उसको लेकर डायरेक्ट क्वेश्चन हुए। और पिछले साल एक माइक्रो फ्रेमवर्क करके या फ्रेमवर्क करके क्वेश्चन आया था जो कि इसी से रिलेट करता, तो उसके बारे में भी सवाल जो वो पूछे गए थे। तो इस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं, उन सब के लिए आपको तैयार रहना पड़ेगा। तो थैंक यू ऑल, जय हिंद।